जी हाँ, सुरुजकुंड महत्सों में भोजपूरी के सूपर अश्टार, ट्रेंडिंग अश्टार, खेसारी लाल जी का आगमन होने जा रहा है नमस्कार, मैं हूँ संकर गुस्वामी और आप देख रहे हैं संकर ब्लोग स्वागते फिर से हमारे एक नए वीडियो में तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 14 जन्वरी से हजारी बग जिल्ला में बरकठा परखंड के अंतरगत सुरी कुंड में 14 जन्वरी से 30 जन्वरी तक एक मेला का आयोजन किया जाता है 15 दिनों के लिए एक भव्य मेला का आयोजन किया जाता है लेकिन इस बार कुछ खास होने वाला है खास क्या होने वाला है? बहुत लोग जान भी रहे हैं लेकिन जो नहीं जान रहे हैं ये वीडियो में उसके लिए बना रहा हूँ तो दोस्तों इस बार सुर्जकुंड में क्या खास होने वाला है? आये इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगो जनकारी देने की कोशिस करता हूँ जहां तक मिले जनकारी के अनुसार मैं आप लोगो बताना चाहता हूँ कि इस बार सुर्जकुंड महत्सव आयोजन किया गया है जी हां जिस तरह इटखोरी महत्सव, रजरप्पा महत्सव आप लोग सुने होंगे ठिक उसी परकार सुर्जकुंड महत्सव भी इस बार मनाया जा रहा है और इस सुरजकुन महत्सों में भोजपूरी के सूपर अश्टार ट्रेंडिंग अश्टार कहे जाने वाले खेसारी लाल जी का आगमन होने जा रहा है आप लोग सोचते होंगे कि ये महत्सों कब मनाया जाएगा तो दोस्तों 10 जनवरी को सुरजकुन महत्सों का आयोजन किया गया है और इस आयोजन में भोजपूरी के सूपर अश्टार खेसारी लाल जी का आगमन होने वाला है और इस महत्सों में बहुत से अश्टारों को आप लोग को देखने को मिलेगा जैसे हमारे जारखन के पदमस्री मुकुंद नाइक जी का आगमन भी होने वाला है जो जारखन के रहने वाले हैं और हमारे जारखन के संस्कृति को बहुत उच्चे लेबल तक पहुँचाए हैं इनको पदमस्री पुरुसकार से भी नवाजा गया है और साथ साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा जारखन की रहने वाली सुपरस्टार सालिनी दूबेजी जो सारे गामा पाके माध्यम से हमारे जारखन का नाम रोसन किये हैं तो एक साथ आप लोगों को इस सुरजकुंड मुहत्सों के माध्यम से आप लोगों को देखने का मौका मिलेगा, कुल मिला कर देखा जाए, तो इस बार सुरजकुंड में तबाही होने वाला है, जी हाँ, जिस स्टेज पे खेसारी लाल जी रहेंगे, भाई वहाँ तो तबाही होना ही है, गर्दा गर्दा हो जाएगा, और हमारे जारखंड के पदमस्री, मुकुंद नैक जी, हमारे जारखंड की सुपर स्टार गाई का, सालिनी दूबे जी, सारे एक साथ एक मंच पे आप लोगो देखने को मिलेगा, अगर ये जानकारी आप लोगो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज इस जानकारी को आगे तक सेयर करें, जो कि दूसरा कोई भी जान पाए कि हमारे सुरजकुन में खेसारी लाल जी का आगमन होने वाला है, तो प्लीज इस वीडियो को सेयर कर दिजेगा, और कॉमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कॉमेंट कर दिजेगा, अगर ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा, तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग यूटूब के माधियम से देख रहे हैं, झाल झाल